Hello friend, welcome to my channel. आज हम वीडियो पर ये बात करते हैं कि पाचन को अच्छा रखने वाले फूड्स कौन-कौन से हैं। खान पान अगर सही ना हो तो पाचन पर प्रभाव पड़ता है। खाने पीने की ऐसी बहुत सी चीज़ें हैं जिनसे पेट में आए दिन गड़बड़ी होने लगती है। कुछ चटपटा हो, मिर्च मसाले वाला हो या फिर तला भुना, पेट तुरंत ख़राब हो जाता है और पेट में गैस या एसिडिटी बनने लगती है। हर दूसरे दिन पेट संबंधी दिक्कतें होना पाचन बिगड़ने का संकेत भी हो सकता है। तो हम ऐसी चीज़ों के बारे में बात करते हैं जिन्हें खाने पर पेट अच्छा रहता है और पेट में गड़बड़ी नहीं होती रहती। इन चीज़ों को खाने पर पाचन सुधार होता है। तो हम सबसे पहले बात करते हैं दही की। दही पाचन सुधारने में दही के फ़ायदे भी देखे जा सकते हैं। दही में प्रोबायोटिक्स होते हैं जो पेट को दुरुस्त रखते हैं। दही को सादा भी खा सकते हैं या फिर इसका रायता बनाकर भी सेवन किया जा सकता है। अब बात करते हैं अदरक की। पेट की दिक्कतों में अदरक रामबाण साबित होता है। इसके सेवन का तरीका भी बेहद आसान है। अदरक को छोटे टुकड़ों में काटकर डेढ़ कप पानी मिलाकर उबाल लें। इस कप में छानें और इस अदरक वाली चाय को पिएं। स्वाद के लिए इसमें हल्का शहद या नींबू का रस भी डाला जा सकता है। और अगली चीज़ के बारे में बात करते हैं, वो है चिया सीड्स। पाचन को अच्छा रखने के लिए रोज़ाना चिया सीड्स का सेवन भी कर सकते हैं। ये बीज फाइबर से भरपूर होते हैं। पेट की दिक्कतों को दूर करने में फाइबर का बेहद असर, अच्छा असर दिखता है। फाइबर के अलावा चिया सीड में गट फ्रेंडली बैक्टीरिया भी होते हैं। इनके अलावा सेव भी आप खा सकते हैं। फाइबर से भरपूर सेव भी सेहत के लिए कमाल का साबित होता है। सेव का असर पाचन को सुधारने में ख़ास तौर पर नज़र आता है। सेव खाने पर कब्ज की दिक्कत दूर होती है और दस्त से भी छुटकारा मिल सकता है। अब बात करते हैं सौंफ की। अच्छे पाचन के लिए सौंफ तो फ़ायदेमंद होती ही है। ब्लोटिंग या पेट फूलने की दिक्कत से लेकर एसिडिटी को ठीक करने में सौंफ का असर देखा गया है। सौंफ खाने पर पेट की सेहत अच्छी रहती है। यह पेट को ठंडक तो देती है, साथ ही पाचन को बेहतर बनाने में असरदार है। तो फ्रेंड, इस तरह से आप इन चीज़ों को खाकर पेट में गैस, एसिडिटी जैसी दिक्कतों से को दूर कर सकते हैं। और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो की जानकारी आप तक पहुंच सके।